देखिए, जब से योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से ये बात कही गई है कि जितने भी उत्तर प्रदेश में विभाग हैं उन तमाम विभागों में जितने भी रिक्त बचे हुए पद हैं उन तमाम पदों को जल्द से जल्द भरने की तैयारी की जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को रोजगार मिल सके। तभी से एक सवाल काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है और जिसका इंतजार लगभग छात्र पिछले चार पाँच सालों से कर रहे हैं कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी भी या नहीं आएगी, आएगी तो कब तक आएगी और कितना इंतजार करना पड़ेगा और आखिरकार कितने पदों पर आएगी। एक तरफ आप लोगों को मालूम होगा, दो दिनों से एक खबर और चल रही है, कुछ न्यूज़पेपर चीजें ये भी निकाल रहे हैं कि सत्रह हजार प्राथमिक विद्यालय बंद हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पर पचास से कम बच्चे हैं। तो ऐसे में दो चीजें दिमाग में आ रही हैं, स्टूडेंट लगातार परेशान इसलिए है कि सर एक तरफ वैकेंसी की बात की जा रही है और दूसरी तरफ पचास से जहां पर कम बच्चे उन विद्यालयों का क्या होगा, क्या विद्यालय बंद हो जाएंगे, आखिरकार क्या उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती आएगी भी या नहीं आएगी, हम तैयारी करें या छोड़ दें। इस वीडियो को देखने के बाद में आपके मन में जितने भी डाउट हैं supertet परीक्षा को लेकर के, चाहे वो विद्यालय वाली जो आजकल खबर चल रही है पचास से कम जहां पे बच्चे हैं वो बंद होंगे कि नहीं होंगे, वो तमाम डाउट आपके दूर हो जाएंगे, ठीक है। तो जरा पांच मिनट दीजिएगा मुझे, मैं सारी चीजें आपको डिटेल में बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, आपको भी पता है कि अब जो भी शिक्षक भर्तियां होंगी नए आयोग से होंगी और नए आयोग ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया है। मतलब अगले महीने जुलाई तक आप लोगों की नियमावली तैयार हो जाएगी। नियमावली का मतलब होता है किस तरीके से आयोग कार्य करेगा, ठीक है, आयोग के क्या-क्या तौर तरीके रहेंगे, वो तमाम नियमावली परीक्षा को लेकर के ये लोग कंप्लीट कर लेंगे। और अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि अगस्त के महीने से आयोग जो है संभवतः कार्य करना भी प्रारंभ कर देगा, ठीक है। एक चीज और आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि देखिए supertet डायरेक्ट पहले नहीं होगा, पहले आप लोगों की यूपी टेट की परीक्षा होगी। यूपी टेट आप लोगों को पता है सी टेट की तरह ही एक एग्जाम होता है और दो हज़ार ग्यारह से लगातार हर साल होता चला आ रहा था। कोविड के बाद में क्या हुआ, जब कोविड आया तो कोविड की वजह से क्या हुआ, इसकी जो चेन थी वो टूट गई और आप लोगों को पता है कि अब जो यूपी टेट है वो रेगुलर हर साल नहीं हो पा रहा है। तो इस बार जो सबसे पहला एग्जाम कराएगा आयोग वो यूपी टेट का ही होगा, ठीक है, जो कि संभवतः अगस्त के लास्ट में या फिर सितंबर के महीने में देखने को मिल जाएगा। क्योंकि यूपी टेट से देखिए, यूपी टेट एक बेसिक एग्जाम है, ठीक है, इसको कंडक्ट कराने में आयोग को कोई भी ज्यादा परेशानी नहीं आएगी, ठीक है। और उसके बाद में ही आप लोगों को शिक्षक भर्ती देखने को मिले। शिक्षक भर्ती की अगर हम बात करें तो एक्सपेक्टेड है, ठीक है, दिसंबर लास्ट में या फिर जनवरी दो हज़ार पच्चीस के आसपास ये परीक्षा कराए जाने की संभावना बनती है, ठीक है। ये तो होगी कि आयोग आखिर किस तरीके से कार्य करेगा, आखिरकार संभवतः कब कब चीजें क्या क्या आयोग कर सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जिसको लेकर के बहुत ज्यादा लोग परेशान हैं कि एक तरफ सरकार जो है ना, महानिदेशक जी की तरफ से बात आती है कि जहां 50 से कम बच्चे हैं वो प्रधान अध्यापक स्पष्टीकरण है, बिल्कुल बात सही है, ठीक है। अब देखिए एक चीज समझ ले, पदों की गणना आखिरकार होती कैसे है, ठीक है। देखिए हर साल क्या होता है, जब नए एडमिशन होते हैं तो प्रत्येक स्कूल से डाटा मांगा जाता है कि आपके स्कूल में इस वर्ष कितने बच्चों ने एडमिशन लिया। अभी तो ये प्रोसेस चल रही है एडमिशन की, ठीक है, कितने बच्चों ने एडमिशन लिया है और आपके विद्यालय में कितने बच्चों पर कितने टीचर कार्यरत हैं। आप लोगों को ये डाटा तो पता ही होगा, लगभग प्राइमरी में कहा यह जाता है कि 30 बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए, मतलब ये के मानक के अनुरूप है, मतलब इतना तो कम से कम होना चाहिए, 30 बच्चों पर एक टीचर। और वहीं पे अपर प्राइमरी की अगर हम बात करें, लगभग जूनियर की, ठीक है, प्राइमरी की, तो भाई वहां पर 35 बच्चों पर एक टीचर, मतलब कम से कम इतना होना चाहिए। और जो आप लोग इस बात को लेकर के परेशान हो जाते हो कि सर आ, ये खबर आई है कि सर आ, टीचर के अनुरूप बच्चे हैं, बच्चे के अनुरूप टीचर है, तो वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। देखिए ये क्या है, कम से कम इतना होना चाहिए। सरकार ने कभी ये नहीं कहा कि हम नहीं बढ़ाएंगे, उन्होंने ये कहा कि अभी हमें लगता है कि पर्याप्त है। बट एक चीज आप लोगों को पता है कि कम से कम इतना तो होना ही चाहिए, ठीक है। बट अगर ये बात आप भी जानते हैं, सभी लोग जानते हैं, देखिए कि 30 बच्चों पर एक टीचर है तो एक टीचर पर बर्डन बहुत ज्यादा पड़ेगा और गुणवत्तापूर्ण जो शिक्षा है वो हम जो जो, जो प्राइवेट स्कूल है उनसे मुकाबला इसलिए नहीं कर पा रहे हैं कहीं ना कहीं कि हमारे पास में 30 बच्चों पर एक टीचर कार्यरत है, तो 30 बच्चों को बहुत सारे ऐसे स्कूल है जहां पर एकल विद्यालय एक ही टीचर जो है ना पढ़ा रहा है, तो कहीं ना कहीं स्टाफ को बढ़ाने की नीड है। ये बात सरकार भी जानती है अच्छी तरीके से। तो अपने दिमाग से ये बात निकाल लो कि सरकार शिक्षक भर्ती के बारे में सोच नहीं रही है, सोच बिल्कुल रही है, बट क्या समय के अनुसार कार्य होगा, ठीक है। ये जो मानक है, मानक ये कहता है कि इतने से काम चल सकता है, बट ये बात सभी जानते, देखिए काम नहीं चलाना है। सरकार की हमेशा से प्राथमिकता ये रही है, अब तो लगभग 7 या 8 साल होने वाले हैं, आपको ये बात पता है सरकार की प्रारंभ से ही एक प्राथमिकता रही है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देनी है बच्चों को। इसीलिए पहले क्या होता था, पहले केवल और केवल मेरिट पर नौकरी लग जाती थी प्राइमरी में, बहुत आसान था। बट अड़सठ पांच सौ से क्या हुआ कि पेपर डाल दिया गया, ठीक है, पेपर में भी पास करना है, उसके बाद आपको कट ऑफ क्लियर करनी है, उसके बाद ही नौकरी मिली। उनहत्तर हजार में और कठिन कर दिया, अकेडमिक और ये कट ऑफ वगैरह ये सब क्लियर करने के बाद टीचर बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार भी ऐसे व्यक्ति को चुन रही है, ऐसे स्टूडेंट को चुन रही है जो कि काफी ज्यादा एफर्ट्स लगा सके, मतलब जो मुहिम सरकार चला रही है गरीब बच्चों के लिए उसमें और ज्यादा योगदान दे सके और ज्यादा योग्य टीचर आए। तो ये अपने दिमाग से निकाल दो कि सरकार सोच नहीं रही है, सोच रही है। और देखिए अब विद्यालयों में जो टीचर हैं, ये बात कही जा रही है कि जो 50 से कम बच्चे हैं उनका क्या होगा, क्या बंद होगा। देखिए बंद नहीं होगा। एक नियम ये भी कहता है इसको लेकर के, हालांकि पहले चर्चा भी हो चुकी है कि अगर कहीं पर मान के चलिए दो विद्यालय हैं पास पास के गांव में और डिस्टेंस भी एक या दो किलोमीटर की ज्यादा नहीं है, एक विद्यालय में 60 बच्चे हैं बट वहां पे टीचर केवल केवल क्या है तीन है, एक विद्यालय वहां पे 8 बच्चे हैं वहां पर टीचर दो हैं, तो इन दो टीचरों को इस 60 विद्यालय वाले 60 बच्चों वाले विद्यालय में भेज दिया जाएगा ताकि यहां पर प्राइवेट स्कूलों की तर्ज पर बाकायदा पीरियड लगे, ठीक है, हर एक टीचर को अपना अपना विषय दे दिया जाएगा। तो ये प्लानिंग है सरकार की। स्कूल बंद हो सकते हैं बट टीचरों को और ज्यादा स्कूलों में अटैच कर दिया जाएगा ताकि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके, ठीक है। प्राइवेट विद्यालयों से तभी कंपैरिजन हो सकता है कि जब सरकार के पास में प्रॉपर तौर पर टीचर हो और एक एक विद्यालय में हर एक सब्जेक्ट का अलग अलग टीचर हो, अगर प्रॉपर पढ़ाई करनी है तो, ठीक है। तो अपने दिमाग से ये बात निकाल दें कि सरकार नहीं सोचे, सरकार बिल्कुल सोच रही है और आने वाले समय में आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिलेगी। आखिरकार कितने पदों पर वैकेंसी देखने को, ये बात बिल्कुल सही, ये पता होना चाहिए आपको। देखिए कम से कम मैं बता चुका हूं, कम से कम सत्रह हजार, ठीक है, और अधिक से अधिक इक्यावन हजार, इतने ही वैकेंसी देखने को मिले। और जो पेपर में निकल रही है अस्सी हजार प्लस, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, या तो सत्रह हजार आएगी या पंद्रह हजार आएगी, ठीक है। और फिर भी आपके मन में कोई डाउट है, फिर भी आपके मन में कोई डाउट है टीचर वैकेंसी को लेकर के, तो आप ये मेरा नंबर दिया हुआ है चौरानवे छप्पन अट्ठानवे दस सत्तानवे, यहाँ पर संपर्क करके आप सवाल पूछ सकते हैं व्हाट्सएप पे, या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी आप अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आपको क्या लगता है कि सरकार को स्टाफ और ज़्यादा बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए? जो भी आपकी मंशा है, जो भी आपको लगता है, आप अपने विचार खुल करके कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं, ठीक है। बट निगेटिव ज़्यादा चीज़ें नहीं लिखेंगे आप लोग। देखिए जो मैंने समझाया है उसके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है उसी के बारे में आप जो है जो भी बात कहनी है वो आप बात कहेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखिए supertet को लेकर के क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। एक क्लास आपकी शाम को पाँच बजे होती है, ठीक है, जो कि आप लोगों की जीएस स्पेशल की होती है, और इसके अलावा एक क्लास रात को आपकी आठ बजे होती है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इन क्लासेस को फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। ये जीके और जीएस की क्लास होती है जो कि आप लोगों के एनसीईआरटी लूसेंट और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर पर बेस्ड होती है, ठीक है। इस क्लास को अगर आप कर लेते हो तो यकीन मानो कि जीएस में तो आपको कोई प्रॉब्लम आनी ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं आज शाम को पाँच बजे वाली क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching. धन्यवाद।